उद्धो ठाकरी को अभिश्वास प्रस्ताओं के बाद सदन का सामना करना चाहिए था इसके अलावा केंद्रियर राज्यरेल मंत्री राव साहिब दानवे ने उद्धो ठाकरी के आलोशना करते हुए कहा कि उन्होंने बीजेपी को धोका देने के अलावा वह कॉंग्रेस और रोजगार मेले का आयोजन किया गया इसके बाद वे पत्रकारों से बात्चित करते रहे दानवे ने यह भी कहा कि मेरे लिए अब देविंद्र फट्नवीस और अजीत पवार के बीच बोलना उचित नहीं है उन्होंने कहा कि मुझे सुभा के शपत गुरहन समारों के बारे जो का जनादेश आला होता तो भारती जनता पार्टी शिवश्यना यूतिशा बादूना जनादेश आला होता परन्तु जनादेशाला दुड़काउन असंगाशी संगत के लिए और भारती जनता पक्षयाची यूति तुरूं कांगरेस राष्टवादी बरवर यूति के अनि सरकार स्तापन के लिए या राज्यात ले जनतेला पसंद नो थो त्यान अंतर पुना सत्ता संगर्ष जाला अनि जा आमदारन ला असे वाट दुटत क्या मी दगा फटका दिला अनि दूसरीया सोबत के लो ही किया माला पसंद नें ते पुना भारती जनता पार्टी श सरकारे ये नैतिक तेचा आधारावर सत्तेवर आलले सरकारे करन याज सरकारला राज्यात ले जनतेनत जाना देज दिला होता परंतो आता कोर्टा मदे या दोनी बाजु लड़ता है अत्ता परेंजे निकाल लागले ते सर्व समाविशे का शे लागले क्वंती एक इन बीसे न्यूस के लिए भिशेक पांसी की रिपोर्ट झाला जद रिपोर्ट